करेरा में हेड मास्टर की मौत परिजनों ने जोला चाप डॉक्टर पर लगाया हत्या और लूट का आरोप शिवपुरी जिले की करेरा में बीते दिनों होई एक हेड मास्टर की मौत की मामले में परिजनों ने गुरुबार को एस पी आफिस पहुच कर कस्बे के ही एक जोला चाप डॉक्टर पर हैट मास्टर के हतिया और लूट का रोप लगाया है मृतक की पतनी बेटे और भाईयों ने इस मामले में जोला चाप डॉक्टर के खिलाफ हतिया और लूट का मुकदमा दर्च करने की मांग की है पुलिस ने इस मामले में जाच के बाद कारिवाही का श्वासन दिया है संदिक दवस्ता में सड़क किनारे मिला था हेड मास्टर का शव जानकारी के रुसार करेरा कजबे के रहने वाले हेड मास्टर नंदिकिशोर जाटफ का शव 12 अक्टूबर 2030 को संदिक दवस्थास में सड़क किनारे पड़ा हुआ मिला था इस मामले में पुलिस ने मर्ग कायम का जांच चुरू कर दी है हेड मास्टर नंदिकिशोर जाटफ की मौत के मामले को लेकर आज परिजनों ने एस पी ऑफिस में शिकायत दर्च कराते हुए बताया किनार्द किशोर की हतिया जोला चाप डॉक्टर गजराच सिंग गौतम ने अपने दो साथियों के साथ मिलकर कर दी इसके साथ ही उन्होंने हेड मास्टर की जेब में रखे नग दी तीस जार और मोबाइल लोटने का आरोग भी योगते छोला चाप डॉक्टर पर लगाया है पुलिस ने परिजनों को जांच के बाद कारिवाही का आश्वासन दिया किस काई के लिए बुला रहा है इलाज के लिए बुला रहा है कि वहां पर उसके बाद पता नहीं है ना उन्होंने प्वन लगाया तो पुलिस ने फाई या दर्ज नहीं किया नहीं अभी कोई अफैदाश नहीं है किवल मर्क काम किया है तो थोड़े बैसी तारास तो आज एस्पी साब ने क्या बोला अब कुछ नहीं आवे जन देने जा रहे हैं अभी तो लगवाया है थोड़ा गर से ले टोगए